Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number two, find five rational numbers between one and two. तो हमें फाइंड करना है फाइव रेशनल नंबर्स वन और टू के बीच में। तो हमारे पास दो मेथड्स हैं जो हम यूज कर सकते हैं फाइव रेशनल नंबर्स निकालने के लिए वन और टू के बीच में। लेकिन हम यहाँ पे यूज करेंगे सेकेंड मेथड जो कि है एलसीएम मेथड, और बहुत इजी मेथड है यदि आपको any number of any number of rational number निकालना हो तो। तो चलिए हम सॉल्व करते हैं इसको। हमें निकालना है वन और टू के बीच में फाइव रेशनल नंबर्स, तो हम यूज करेंगे एलसीएम मेथड। ठीक है, मैं लिख लेता हूँ इसको एलसीएम मेथड, एलसीएम मेथड। मैं क्यों बोल रहा हूँ इसको एलसीएम मेथड, क्योंकि हमें एलसीएम यूज करके, एलसीएम का कॉन्सेप्ट यूज करके जो है हमें निकालना है रेशनल नंबर्स वन और टू के बीच में। तो पहले पहले क्या करते हैं कि हम देखते हैं कि जो नंबर्स दिए हुए हैं जिनके बीच में आपको रेशनल नंबर्स निकालना है उनका डिनोमिनेटर क्या है। तो देखिए वन अपान वन है, यहाँ पर टू अपान वन है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं एक्चुअली। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं वी हैव, हमारे पास है वन और उसके बाद है आपको टू। तो वन और टू के बीच में थोड़ा सा गैप लिख लीजिए यहाँ पर, और निकालने का मतलब तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। तो वन है, यहाँ पे टू है, और इसका डिनोमिनेटर आप पता करेंगे तो यहाँ मिलेगा आपको वन अपान वन, और यहाँ पे आपको डिवाइड करना पड़ेगा वन से। तो आप देख पा सकते हैं कि दोनों का जो डिनोमिनेटर है वो क्या है, वन है, और दोनों इक्वल है। इसका मतलब कि यहाँ पर एलसीएम निकालने की जरूरत नहीं है। तो एलसीएम कब निकालते हैं, जब यहाँ डिनोमिनेटर यदि इक्वल नहीं होता तो हमें एलसीएम निकाल करके पहले इसे इक्वल करना होता। तो जो भी एलसीएम आता हम उसे न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो इक्वल हो जाता न्यूमरेटर, सॉरी डिनोमिनेटर। तो ये ऑलरेडी जो है डिनोमिनेटर इक्वल है, तो यहाँ पर अब आसान हो चुका है पहले से। अब करना क्या है कि यदि डिनोमिनेटर इक्वल हो गया तो हम देखते हैं कि न्यूमरेटर में डिफरेंस कितना है। डिफरेंस का मतलब क्या कि न्यूमरेटर में जो इंटीजर्स हैं उन इंटीजर्स में, उन उन इंटीजर्स के बीच में कितने नंबर ऑफ इंटीजर्स हैं। बताइए वन और टू के बीच में कितने इंटीजर्स हैं, जीरो, कोई भी इंटीजर नहीं है। तब हमें करना क्या होता है कि हमें न्यूमरेटर को इंक्रीज करना होता है। तो न्यूमरेटर को इंक्रीज करने के लिए हम क्या करते हैं कि सेम नंबर से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों नंबर में। मतलब इसमें भी वन अपान वन में भी मल्टीप्लाई करेंगे इससे एक नंबर से, और टू अपान वन में भी मल्टीप्लाई करेंगे एक नंबर से। लेकिन कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे वो यहां से पता होगा। फाइव रेशनल नंबर्स निकालने हैं ना आपको, तो फाइव रेशनल नंबर निकालना है तो फाइव में एक ऐड करके कितना आएगा, फाइव में एक ऐड करेंगे तो हमेशा फाइव में एक ऐड करके जो है मल्टीप्लाई करिएगा।
ठीक है, तो फाइव में यदि हम एक ऐड कर लेते हैं तो five one, five plus one क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। Five plus one is equal to six, और सिक्स जो नंबर आया है उस सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए इसके न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में। हमेशा यही करना है। पहला फिर से मैं रिपीट करता हूँ आपको, वन और टू है, पहले देखिए कि डिनोमिनेटर क्या है दोनों का, तो यहाँ पर बिल्कुल दिख रहा है कि दोनों का डिनोमिनेटर जो है वन है, तो यहाँ पर इक्वेट करने की जरूरत कुछ भी नहीं है, नहीं है बिल्कुल। अब ध्यान से अब देखिए कि कितने नंबर ऑफ rational numbers निकालने हैं, तो फाइव निकालना है, फाइव निकालना है तो एक इंक्रीज कर दीजिए, आ गया सिक्स। अब सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पर और यहाँ भी नीचे कर देंगे, into six into six into six. ये करने से होगा क्या, न्यूमरेटर इंक्रीज हो जाएगा, दोनों में जो है न्यूमरेटर का डिफरेंस जो है बढ़ जाएगा, क्योंकि आप किसी भी नंबर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई करते हैं दोनों में तो बिल्कुल ही यहाँ पर बढ़ेगा ही बढ़ेगा। जैसे सिक्स से नहीं, मैंने फाइव से करते हैं ना तब भी आप बढ़ जाता, लेकिन मैं सिक्स से क्यों कर रहा हूँ, क्यों प्लस वन किया मैंने, ये मैं बताऊंगा आपको, बस वीडियो देखते रहिए और बिल्कुल आगे मैं आपको बताने वाला हूँ इसमें कैसे क्यों प्लस वन करते हैं हम लोग। पहले हम लोग आंसर इसका निकाल लेते हैं, तो वन इंटू सिक्स करेंगे और यहाँ पे करेंगे तो ये मिल जाएगा क्या आपको, मिल जाएगा ये सिक्स अपान सिक्स, फिर यहाँ मिल जाएगा आपको ट्वेल्व अपान सिक्स। अब आप देख सकते हैं कि ये जो सिक्स है, जो न्यूमरेटर सिक्स है और ये जो न्यूमरेटर ट्वेल्व है, इनके बीच में जो डिफरेंस है वो फाइव इंटीजर्स का आ चुका है। ठीक है, फाइव इंटीजर्स का डिफरेंस आ चुका है। पहला जो इंटीजर है वो है आपका सेवन, दूसरा है एट, तीसरा है नाइन, फिर टेन एंड इलेवन, उसके बाद ट्वेल्व हो जाता है। तो देखिए seven eight nine ten eleven क्या है, फाइव नंबर्स है ना। अब इनके नीचे हम यदि सिक्स रख दें, ये जो डिनोमिनेटर दोनों में कॉमन है वही हम यहाँ के इसके नीचे लिख सकते हैं बिल्कुल, तो हमें मिल जाएंगे फाइव rational numbers वन और टू के बीच में, क्योंकि सिक्स अपान सिक्स और ट्वेल्व अपान सिक्स क्या है, ये वन ही तो है। यदि कैंसिल आउट करेंगे तो वन मिल जाएगा और ये कैंसिल आउट करेंगे तो टू मिल जाएगा। तो इसका मतलब कि seven upon eight, sorry seven upon six, seven upon six, eight upon six and nine upon six, ten upon six and eleven upon six, ये जो नंबर्स आ गए हमारे, यही हैं आपके required, required five rational numbers one और टू के बीच में। लेकिन यहाँ पर आपको जो है इसे कॉमन फैक्टर जो है इन सभी नंबर्स में से कैंसिल आउट करना पड़ेगा। मीन्स आप लिख सकते हैं यहाँ पर कि clearly we can write, clearly six upon six जो नंबर है ना वो छोटा होगा सेवन अपान सिक्स से, और सेवन अपान सिक्स जो है छोटा होगा एट अपान सिक्स से, और ये छोटा होगा नाइन अपान सिक्स से, and nine upon six is less than ten upon six, and nine upon six is, ten upon six is less than eleven upon six, और finally this much is less than twelve upon six. तो यदि हम इसमें कैंसिल आउट करते हैं तो मिल जाएगा हमें, यहाँ पर लिख सकते हैं वन कैंसिल आउट करने पर वन से one is less than seven upon six, यहाँ पर कुछ कॉमन फैक्टर नहीं है तो सेवन अपान सिक्स ही लिखेंगे।
ठीक है, यहाँ पर हमने क्या किया था, कटा दिया six one six and six one six, तो one is less than seven one six and seven one six is less than, यहाँ पर कटा लीजिए टू से, टू फोर जा एट एंड टू थ्री जा सिक्स, मिल जाएगा हमें four upon three, four upon three is less than, यहाँ पे हमारा हो जाएगा थ्री से थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री टू जा सिक्स, हमें मिल जाएगा three upon two and less than, यहाँ पे हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स एंड टू फाइव जा ten, means five upon three, and so five upon three is less than eleven upon six, क्योंकि यहाँ काउंट फैक्टर नहीं है तो कुछ घटा नहीं सकते, इज लेस देन, यहाँ पे हो सकता है six six and six two six two जा ट्वेल्व, तो सो टू हो जाएगा। यहाँ मिल गया आपको कि वन और टू के बीच में यही है आपके फाइव रिक्वायर्ड रेशनल नंबर्स। तो आप लिख सकते हैं कि hence required five rational numbers between 1 and 2 are 7 upon 6, 4 upon 3, 3 upon 2, 5 upon 3, 5 upon 3 and 11 upon 6. These are five rational numbers which we needed. तो हमारा यह आंसर हो चुका है। अब यह समझना है कि क्यों हमने प्लस वन किया, ये कॉन्सेप्ट। यदि आप अभी तक रुके हुए हैं तो थैंक यू सो मच, आगे देखते रहिए प्लस वन क्यों कर रहे हैं हम यहाँ पर। तो जैसे कि हमें मिला है, हम लोग यहाँ पे जो कैलकुलेट कर रहे थे, अभी यहाँ पर ये भूल जाते हैं कि हमने क्या किया। जैसे कि हमने ये किया कि वन और टू था, ठीक है, और हमने इसका डिनोमिनेटर चेक किया तो मिला कि वन वन क्या है, डिनोमिनेटर इक्वल है। तो हमने क्या किया, किसी नंबर से मल्टीप्लाई किया, वो नंबर कहा क्या था, फाइव में वन ऐड करके। तो यहाँ ध्यान दीजिए पहले, यहाँ पर यदि हम फाइव वन ऐड करके नहीं करते बल्कि हम अपने मन से किसी इंटीजर से मल्टीप्लाई करते तो क्या होता। यदि मान लीजिए टू से करते हम, यहाँ पे टू से कर दिए तो यहाँ पे टू से करना पड़ता, क्या मिल जाता है आपको, मिलता है यहाँ पर टू अपन टू और यहाँ मिलता है फोर अपन टू। अब ध्यान दीजिए, देखिए डिनोमिनेटर यहाँ पर क्या है, टू है, यहाँ पर क्या है, टू है, दोनों इक्वल है, लेकिन न्यूमरेटर में जो डिफरेंस है वो थोड़ा सा बढ़ चुका है, थोड़ा सा। पहले क्या था, पहले था वन और टू, पहले वन और टू था तो इनके बीच में जो डिफरेंस था वो, इनके बीच में कोई भी इंटीजर नहीं था, मतलब जीरो नंबर ऑफ इंटीजर्स थे, क्योंकि वन के बाद जस्ट टू आ जाता है, है कि नहीं, लेकिन टू के बाद थ्री भी आता है, उसके बाद से फोर आता है ना। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप कि एक इंटीजर आ चुका है, इसका मतलब कि यदि एक रेशनल नंबर निकालना हो तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब three upon two, three upon two एक नंबर आ गया जो कि वन और टू के बीच में आ गया।
तो यहाँ पर एक ही निकल रहा है ना, हमें निकालना क्या है, फाइव है। तो यदि आप टू से मल्टीप्लाई किए थे तो एक निकल रहा है, तो थ्री से मल्टीप्लाई करने पर क्या मिलेगा, दो मिलेगा। फोर से मल्टीप्लाई करने पर क्या मिलेगा, चार मिलेगा। फाइव से करने पर, मतलब ऐसे चेक करना पड़ेगा। तो वो कैसे एक, एक ही नंबर वो कौन सा है जिसे मल्टीप्लाई करने पर आपको फाइव मिल जाएंगे, तो वह नंबर है जितना पूछा रहेगा उसमें एक ऐड करके कर देंगे तो आएगा। और ये जो केस है वो सब में मतलब अप्लाई हो जाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये परफेक्टली करेक्ट हो, क्योंकि कुछ कुछ ऐसे नंबर्स भी होते हैं जिसमें आप लेस नंबर ऑफ से मल्टीप्लाई कर देंगे तब भी आ जाएगा। जैसे मान लीजिए आपके पास दिया हुआ है वन अपॉन टू और दे दिया है eight upon eight upon sorry eight न लीजिए, कुछ और लीजिए, जैसे कि मान लीजिए ले लेते हैं हम सेवन अपान टू, ठीक है। यदि मान लीजिए ऐसा नंबर दिया हुआ है, आपको निकालना है इसमें फाइव rational numbers, तो यहाँ पर देखिए जरूरी नहीं है कि सिक्स से मल्टीप्लाई करें हम, यहाँ पे जरूरी नहीं है कि इसमें जो है फाइव में एक ऐड करके ही मल्टीप्लाई करें, यहाँ पर वैसा नहीं होगा, क्योंकि वन और सेवन के बीच में डिफरेंस क्या है, वन और सेवन के बीच में कई सारे rational numbers मिल जाएंगे, कई सारे सॉरी इंटीजर्स मिल जाएंगे, जैसे कि मिल जाएगा सिक्स, पहले सिक्स नहीं लिखते हैं, पहले लिखते हैं टू, टू मिल जाएगा, थ्री मिल जाएगा, फोर मिल जाएगा, फाइव मिल जाएगा, सिक्स मिल जाएगा। तो ऐसे ही मिल गए यहाँ पर फाइव फाइव इंटीजर्स ऐसे ही मिल गए हैं यहाँ पर। तो यहाँ पे कुछ करना है नहीं, यहाँ डायरेक्टली लिखना है टू अपन टू होगा, थ्री अपन टू होगा, फोर अपन टू होगा और फाइव अपन टू होगा और सिक्स अपन टू होगा। मीन्स हमें ये rational नंबर डायरेक्टली मिल गए, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी। तो आपको ये भी ध्यान देना है, जरूरत नहीं है, जरूरी नहीं है कि आप मल्टीप्लाई करें ही करें। लेकिन जब इन दोनों के बीच में डिफरेंस जीरो हो, जैसे न्यूमरेटर के बीच में जब डिफरेंस क्या हो, जीरो हो, तभी और तभी क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है एक ऐड करके न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में। तो डिफरेंस यदि या यहाँ मान लीजिए कि जीरो ना होकर के यदि वन होता तो क्या करते, तो जितना पूछा है ना उतने से मल्टीप्लाई करने पर भी आ जाता। यदि मान लीजिए डिफरेंस यहाँ पर टू होता, मतलब वन और टू के बीच में दो इंटीजर्स होते हैं, तो क्या हो जाता, हमें बस फाइव निकालने हैं ना, तो फाइव से मल्टीप्लाई ना करके हम यदि फोर से करते तब भी आ जाता। तो ये ये चीज़ आपको जो है खुद से सोचनी है कि कैसे करेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में खैर इतना ही रहने देते हैं। Thank you so much for watching, bye.